Hello and welcome to all of you. आज हम लोग क्लास एट्थ साइंस के Chapter5 का नेक्स्ट वीडियो पढ़ेंगे। तो इस वीडियो में जो हमारा टॉपिक है refining ऑफ petroleum, यानी जो हमारा petrolium है उसको हम रिफाइन कैसे करते हैं, उसको शुद्ध कैसे करते हैं। रिफाइनिंग की हिंदी होती है शोधन या शुद्ध करना। तो इसको हम देखते हैं कि petrolium जो किस तरीके से बना, समुद्र में बना, और इसको हम जानते हैं कि इसको हम कच्चे रूप में क्रूड ऑयल के फॉर्म में इसको हम प्राप्त करते हैं और उसके बाद में इससे हम अलग-अलग इसके कंपोनेंट को अलग करते हैं। तो जो इसके अलग-अलग कंपोनेंट्स हैं इनको अलग करना इसकी रिफाइनिंग कही जाती है। तो सबसे पहले इसको हम रीड करते हैं। Petroleum is dark oily liquid. Petroleum एक डार्क और ऑयली लिक्विड होता है। It has an unpleasant odour. इसमें एक जो है अनप्लेजेंट मतलब जो हमको अच्छा ना लगे, एक ऑर्डर गंध होती है, सुगंध होती है। आगे देखिए, it is a mixture of various constituent such as petroleum gas. यह जो है वेरियस या विभिन्न प्रकार के जो कॉन्स्टिट्यूएंट होते हैं, घटक होते हैं, उनका एक मिक्सचर होता है, जिनमें कि पेट्रोलियम गैस होता है, पेट्रोल होता है, डीजल होता है, ल्यूब्रिकेटिंग ऑयल होता है, lubricating oil and paraffin wax etcetera. तो इस तरीके से ये सारी चीज़ें एक मिक्स होती हैं इसमें। इसमें जो आपका ये आपको दिया गया है petrolium जो होता है वो इन सब चीज़ों का मिक्स होता है। तो जो रिफाइनिंग क्या होती है, द प्रोसेस ऑफ, इसमें दिया गया है the process of separating the various constituents, constituent fractions of petroleum is known as refining. तो अगर कोई पूछे कि व्हाट इज refining, तो आपका आंसर ये होना चाहिए the separation of various, the separation of various constituent fractions of petroleum is known as refining. तो जो petrolium होता है इसके ढेर सारे जो कंपोनेंट्स होते हैं, पेट्रोल, डीजल, पैराफिन वैक्स वगैरह, इन सबको अलग-अलग जब इसको हम निकाल के अलग-अलग करते हैं तो इसी को हम रिफाइनिंग कहते हैं। It is carried out in a petroleum refinery. इसको जो हम किसी petroleum refinery में करते हैं, तो petroleum refinery कोई, अ, एक बड़ा प्रोजेक्ट होता है, एक लंबी फैक्ट्री होती है। जैसा कि यहाँ पे आप देख पा रहे हैं कि ये जो है एक petroleum refinery यहाँ पे बनी हुई है, एक बड़ी रिफाइनरी है। तो जहाँ पे पेट्रोल का प्रोडक्शन होता है वहाँ पे petroleum refinery ज़्यादा मात्रा में पाई जाती हैं। जैसे सऊदी अरबिया हो गया, ईरान हो गया या अमेरिका वगैरह में, तो यहाँ पे पेट्रोल बहुत भारी मात्रा में जो petrolium निकलता है और यहाँ से इनकी रिफाइनरी भारी मात्रा में र-, जो है, अ, रिफाइनरी बड़ी संख्या में पाई जाती हैं। तो इसको थोड़ा सा और आगे हम रीड करते हैं, various constituent of petroleum and their uses. देखिए यहाँ पे various constituents of petroleum and their uses are given in table 5.1। तो जो इसके अलग-अलग कॉन्स्टिट्यूएंट होते हैं petroleum के और इनका जो यूज होता है, इसको नीचे 5.1 में एक टेबल है उसमें आपको दिया गया है कि इसका जो है यूज क्या होता है। तो इसको हम यहाँ पे देखेंगे, ये जो यहाँ पे यूज है इसको हम थोड़ी देर बाद अभी देखते हैं। थोड़ा सा इसको पहले हम रीड कर लेते हैं। यहाँ बॉक्स में कुछ दिया है, बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ें दी गई हैं, तो इसको रीड करते हैं पहले।
इसमें देखिएगा many useful substances are obtained from petroleum and natural gas, these are termed as petrochemicals. जो पेट्रोलियम होता है उससे बहुत सारे यूजफुल पदार्थों को, सब्सटेंसेज को हम निकालते हैं या प्राप्त करते हैं और पेट्रोलियम या नेचुरल गैस से, तो इसी को हम कहते हैं पेट्रोकेमिकल्स। जो बहुत ज़्यादा उपयोगी चीज़ें हम पेट्रोलियम से निकालते हैं इसको हम क्या कहते हैं, पेट्रोलियम पेट्रोकेमिकल्स कहते हैं। आपने अभी पिछले चैप्टर में पढ़ा हुआ था कि जो प्लास्टिक होते हैं या सिंथेटिक फाइबर्स होते हैं इनको हम पेट्रोकेमिकल्स का यूज करके बनाते हैं, यानी ये पेट्रोकेमिकल्स से बने होते हैं। आगे इसमें देखिएगा these are used in the manufacture of detergents. तो जो पेट्रोकेमिकल होता है इसका यूज हम डिटर्जेंट्स बनाने में करते हैं, फाइबर बनाने में करते हैं, क्योंकि फाइबर के विषय में आपने पढ़ा हुआ है, पॉलिस्टर, नायलॉन, एक्रेलिक, ये सभी आप बनाने में इसका यूज करते हैं। पॉलीथीन बनाने में इसका यूज होता है and other man made plastics, तो मैन मेड प्लास्टिक और पॉलीथीन बनाने में इसका यूज होता है। अब यहाँ पे देखिए जो आपका नेचुरल गैस होता है उसमें हाइड्रोजन गैस होता है और इस हाइड्रोजन गैस का यूज हम किसको, फर्टिलाइजर, जिसमें बेसिकली आपका सबसे पहले यूरिया को बनाने में इसका हम यूज करते हैं। तो यहाँ पे इसको रीड करते हैं, hydrogen gas obtained from natural gas, hydrogen gas को हम नेचुरल गैस से प्राप्त करते हैं, is used in the production of fertilizers urea. जो हाइड्रोजन गैस होता है इसको हम नेचुरल गैस से निकालते हैं और इसको यूरिया के प्रोडक्शन में हम यूज करते हैं। यूरिया आप जानते हैं कि जो प्लांट्स होते हैं उनके ग्रो के लिए बहुत इंपॉर्टेंट एक जो है ये आपका फर्टिलाइज़र होता है और यूरिया से हमको यहाँ पे नाइट्रोजन मिलता है। नाइट्रोजन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है उनके ग्रोथ के लिए पौधों के, तो ये चीज़ बनता है। तो हाइड्रोजन गैस किससे मिलता है हमको, नेचुरल गैस से मिलता है और नेचुरल गैस इस हाइड्रोजन गैस का यूज करके हम फर्टिलाइज़र यूरिया को बनाते हैं। आगे देखिए, due to its great commercial importance petroleum is also called black gold. क्योंकि जो पेट्रोलियम है इसका जो है due to its great commercial importance, commercial का मतलब होता है व्यापारिक या वाणिज्यिक, इसका जो कॉमर्शियल इंपॉर्टेंस बहुत ज़्यादा है, इसलिए पेट्रोलियम को हम क्या कहते हैं, ब्लैक गोल्ड भी कहते हैं। पेट्रोलियम को हम क्या कहते हैं, ब्लैक गोल्ड कहते हैं, यानी जिसके यहाँ पे पेट्रोलियम पाया जाता है उसके यहाँ पे ब्लैक गोल्ड या काला सोना उसके पास में है। तो अब यहाँ पे देखिए, इसके बाद यहाँ पे दिया गया है नेचुरल गैस के बारे में थोड़ा सा पढ़ लेते हैं। तो नेचुरल गैस क्या है इसको हम यहाँ पे रीड करें उससे पहले सबसे पहले हम देखते हैं पेट्रोलियम के जो कंपोनेंट्स होते हैं, पेट्रोलियम के जो कॉन्स्टिट्यूएंट्स होते हैं उनको, उनका सेपरेशन क्या कहलाता है, पेट्रोलियम के कॉन्स्टिट्यूएंट को अलग अलग करना, इसको हम कहते हैं पेट्रोलियम की refining कहते हैं इसको, refining ऑफ petrolium. तो अब इसको हम रीड करते हैं कि कौन कौन से कॉन्स्टिट्यूएंट होते हैं। देखिए table 5.1 various constituent of petroleum and their usage. जो पेट्रोलियम है उसके अलग अलग वेरियस मतलब विभिन्न प्रकार की कॉन्स्टिट्यूएंट्स मीन्स उसको बनाने वाले उसके घटक of petroleum and their usage और इनके यूजेज होते हैं। तो सीरियल नंबर यहाँ दिया है कॉन्स्टिट्यूएंट्स ऑफ पेट्रोलियम, यहाँ पे दिया है यूजेज इसके दिया गया है। पॉइंट नंबर वन दिया गया है petroleum gas in liquid form.
Petroleum gas in liquid form यानी लिक्विड पेट्रोलियम गैस, इसको हम एलपीजी कहते हैं। जो घर में हमारे सिलेंडर्स होते हैं वो इसी एलपीजी को उसमें भरे भरे जाते हैं, लेकिन उनको इतनी ज़्यादा मात्रा में हाई प्रेशर में भर दिया जाता है, इसलिए ये जो गैस होता है किसमें कन्वर्ट हो जाता है, लिक्विड में बदल जाता है, इसलिए इसको कहते हैं लिक्विड पेट्रोलियम गैस एलपीजी। तो यहाँ देखिएगा fuel for home and industry, तो हमारे घरों में ये फ्यूल की तरह यूज होता है, खाना बनाने में इसका यूज होता है। आगे देखिए जो सेकंड नंबर पे पेट्रोल है तो इसको सभी लोग जानते हैं, मोटर फ्यूल होता है, मोटरसाइकिल वगैरह चलते हैं। आगे देखिए एविएशन फ्यूल, और क्या है, सॉल्वेंट फॉर ड्राई क्लीनिंग। जो ड्राई क्लीनिंग होता है उसके लिए एक सॉल्वेंट होता है। ड्राई क्लीनिंग के लिए सॉल्वेंट का मतलब ये होता है जैसे जो कोई गंदगी या डस्ट वगैरह होता है, ये, ये इसको एक मशीन होती है खींच करके पेट्रोल में घोल देती है, तो ये इसमें जो है ड्राई क्लीनिंग का इस तरीके से काम करता है। केरोसिन होता है जिसे हम मिट्टी का तेल कहते हैं, तो फ्यूल फॉर स्टोव्स, जो स्टोव होते हैं खाना बनाने के लिए पहले यूज होते थे उसके लिए इसका यूज होता है। लैंप यानी लालटेन वगैरह जलाने के लिए इसका यूज होता है। जेट एयरक्राफ्ट्स में इसका यूज होता है। पॉइंट नंबर फोर आपका डीजल दिया है। डीजल क्या होता है, fuel for heavy motor vehicles. जो हैवी मोटर व्हीकल्स होते हैं, जो भारी वाहन होते हैं, जैसे ट्रक ट्रक हो गया या कोई बड़ी गाड़ी हो गई, बस हो गया, तो इनमें जो है इसका डीजल का यूज होता है। आगे देखिए यहाँ पे इलेक्ट्रिक जनरेटर्स, जो इलेक्ट्रिक जनरेटर्स होते हैं उसमें इसका यूज होता है। इलेक्ट्रिक जनरेटर्स मतलब जैसे आपने आसपास कहीं पे कोई फंक्शन हो रहा हो, कोई शादी विवाह, तो उसमें अपने जनरेटर्स को चलते देखा हो, तो जनरेटर जो है आपका डीजल से चलता है। आगे इसमें देखिएगा lubricating oil, lubricating lubricating oil का मतलब होता है जैसे इसको जो है साइकिल वगैरह में आप देखते हैं कि थोड़ा सा हम कुछ ऑयल डालते हैं तो वो सही से चलता है। इसी तरीके से जो हमारे भारी वाहन होते हैं, चाहे वो बस हो, ट्रक हो या कोई भी कार हो या मोटरसाइकिल हो, उसमें एक लुब्रिकेशन ऑयल उसमें डाला जाता है, बहुत गाढ़ा होता है। जो डीजल पेट्रोल होता है उससे ज़्यादा गाढ़ा होता है, ये कलर्स में आता है, हल्के रेड कलर का हो सकता है या कोई भी कलर हो सकता है, लेकिन ये थोड़ा सा क्या होता है, ज़्यादा गाढ़ा होता है, तो इसको लुब्रिकेटिंग ऑयल कहते हैं, यानी उसमें तेल डालना, जिसको लुब्रिकेशन हम बोलते हैं। जैसे साइकिल में आप तेल डालते हैं ना, तो उसमें तेल डालने का मतलब उसको लुब्रिकेशन आप करते हैं उसका। आगे देखिए पैराफिन वैक्स क्या होता है, तो ये पैराफिन वैक्स भी पेट्रोलियम का एक कॉन्स्टिट्यूएंट है, पेट्रोलियम से ही निकाला जाता है। देखिए यहाँ पे ऑइंटमेंट्स, ऑइंटमेंट्स मतलब होता है मरहम बनाने के लिए, कैंडल्स बनाने के लिए, मोमबत्ती बनाने के लिए, वैसलीन बनाने के लिए इसका यूज होता है। तो पेट्रोलियम से ऑब्टेंड उसमें देखिए ऑइंटमेंट होते हैं, कैंडल्स होते हैं, वैसलीन बनाने के लिए इसका हम यूज करते हैं। आगे देखिए बिटुमेन, बिटुमेन अभी आपने ऊपर भी पढ़ा हुआ है, जो सड़क आप देखते होंगे, सड़क जब बनता है तो उसमें जो आपकी गिट्टी होती है या जो कंकड़ होता है उसके साथ में काला पदार्थ जो है उसको पिघला के बनाया जाता है, जिसे हम डामर भी कह सकते हैं, कहते हैं अपने स्थानीय भाषा में। तो इसको जो है बिटुमेन होता है, वो काला पदार्थ ड्रम्स में आता है और इसको पिघला करके इसमें मिला करके जो है रोड को बनाया जाता है, तो ये बिटुमेन होता है। तो ये देखिए पेंट बनाने में इसका यूज होता है, रोड की सरफेसिंग में इसका यूज होता है, यानी जो कंक्रीट होता है उसके साथ इसको मिला के रोड की सरफेसिंग हम करते हैं। तो अब यहाँ पे हम नेचुरल गैस के बारे में पढ़ लेते हैं कि नेचुरल गैस क्या होता है। नेचुरल गैस हम जानते हैं, यहाँ पे अभी देखे हैं कि नेचुरल गैस जो निकलता है तेल के ऊपर, पेट्रोलियम के ऊपर रहता है। देखिए यहाँ पे natural gas is a very important fossil fuel because it is easy to transport through pipes. Natural gas जो होता है एक बहुत ही ज़्यादा आसान जो है एक बहुत ही यूजफुल फॉसिल फ्यूल है, क्योंकि इसको हम पाइप के द्वारा ट्रांसपोर्ट कर सकते हैं, यानी पाइप लगा दें तो यहाँ से बहुत दूर तक चला जाएगा अपने आप ही प्रेशर से। आगे देखिए, natural gas is stored under high pressure and compressed natural gas. ध्यान दीजिएगा, natural gas is stored under high pressure as compressed natural gas. तो जो नेचुरल गैस होता है इसको हम बहुत तेज़ प्रेशर पर रखते हैं और इसको हम कॉम्प्रेस्ड नेचुरल गैस कह सकते हैं, इसको कहते हैं। तो सीएनजी का पूरा नाम क्या है? Compressed natural gas. CNG का पूरा नाम कॉम्प्रेस्ड नेचुरल गैस होता है। तो CNG is used for power generation, इसको हम पावर जनरेशन में यूज करते हैं। पावर जनरेशन का मतलब होता है किसी मशीन को चलाने के लिए, किसी कार को चलाने के लिए इसका यूज हो जाता है। It is now being used, तो ये आजकल यूज हो रहा है। It is now being used, इसके बाद यहाँ से हम रीड करेंगे क्योंकि बीच में टेबल आ गया है। As a fuel for transport vehicles because it is less polluting. तो जो ट्रांसपोर्ट व्हीकल्स होते हैं, व्हीकल्स के फ्यूल के रूप में इसका यूज होता है क्योंकि ये बहुत ज़्यादा कम पॉल्यूशन करता है। It is a cleaner fuel. तो ये जो है स्वच्छीकरण, एक ये बहुत स्वच्छ फ्यूल है, ये इसको यूज करने से पॉल्यूशन बिल्कुल नहीं होता है। The great advantage of C N G is that it can be used directly for burning in homes and factories where it can be supplied through pipes. तो सबसे ज़्यादा फ़ायदा इसका ये होता है कि इसको हम पाइप के द्वारा घरों में सप्लाई कर सकते हैं। जिस तरीके से पानी आप देखते हैं सबके घरों तक उसकी पाइप जाती है और सबके घर तक पाइप से पानी निकलता है, उसी तरीके से इसका जो सीएनजी है इसका घरों में सप्लाई किया जाता है, ये अपने आप ही पहुंच जाता है, इसका ट्रांसपोर्टेशन नहीं करना पड़ता है। आगे देखिए, such a network of pipeline exist in Vadodara Gujarat. तो इस तरीके की एक पाइपलाइन वडोदरा गुजरात में एग्जिस्ट करती है और इसी पाइप के द्वारा जो है सबके घरों में जो है नेचुरल गैस पहुंच जाता है और वहाँ पे किसी को लाने नहीं जाए। जैसे हमारे यहाँ पे सिलेंडर कोई ना कोई लेके आता है या कोई खाली सिलेंडर ले जाता है, तो ये काम वहाँ पे नहीं करना पड़ता, ये काम पाइपलाइन से हो जाता है। आगे देखिए, some parts of Delhi and other places. तो ये जो है पाइपलाइन जो है कहीं दिल्ली में भी कुछ पार्ट्स में इसका जो है बिछा जाए बिछाया जा चुका है, जिससे कि यहाँ पे आपको ट्रांसपोर्टेशन की इसकी ज़रूरत नहीं होती है। तो कितना अच्छा है कि घर पे आपको ये अपने आप ही पहुँच जाता है बिना किसी ट्रांसपोर्टेशन के, पाइपलाइन के थ्रू। आगे देखिए, natural gas is also used as a starting material for the manufacture of number of chemicals and fertilizers. जो नेचुरल गैस होता है इसको बहुत सारे केमिकल्स और फर्टिलाइज़र को बनाने के लिए जो स्टार्टिंग मटेरियल के रूप में इसका यूज होता है। India has vast reserve of reserve of natural gas. Bharat के पास में वेस्ट मीन्स होता है विशाल, रिजर्व मीन्स होता है भंडारण। तो भंडार भारत के पास में एक बहुत बड़ा भंडार है नेचुरल गैस का जो इसने रखा हुआ है अपने पास में। In our country natural gas has been found in Tripura, Rajasthan, Maharashtra and in the Krishna Godavari delta. तो हमारे यहाँ पे देखिए नेचुरल गैस कहाँ कहाँ पे पाया जाता है? त्रिपुरा त्रिपुरा में पाया जाता है, राजस्थान में। त्रिपुरा कहाँ पे है? पश्चिम बंगाल के और थोड़ा सा पूरब में, यानी बांग्लादेश के पास में है। राजस्थान आप जानते हैं महाराष्ट्र में, and in Krishna Godavari delta. Krishna Godavari आपका जो साउथ इंडिया में है, उधर तमिलनाडु के आसपास में।
तो वहाँ पे ये जो है मिलते हैं। तो ये आपके नेचुरल गैस के सोर्सेज जो है यहाँ पे आप पा सकते हैं। आगे यहाँ पे देखिए कुछ आगे दिया है, can coal petroleum and natural gas be prepared in the laboratory from dead organism. क्या जो नेचुरल को, कोयला है या पेट्रोलियम है इसको हम लेबोरेटरी में जो हमारे डेड ऑर्गेनिज्म हैं उनसे हम बना सकते हैं? तो ये क्वेश्चन है, तो यहाँ पे इसका आंसर है नो, हम इसको नहीं बना सकते हैं। Their formation is a very slow process, इनका जो निर्माण है बहुत धीमी प्रक्रिया है। And conditions for their formation can not be created in laboratory, और इनके जो बनने की कंडीशन होती है इसको हम लेबोरेटरी में नहीं बना सकते हैं। ऐसा क्यों? क्योंकि ये जो इसमें बहुत तेज़ी से प्रेशर चाहिए, उतना हार्ड प्रेशर हम इसमें जनरेट नहीं कर पाएंगे और उस तरह का टेम्परेचर भी हम यहाँ पे जनरेट नहीं कर पाएंगे, और इसको उस प्रेशर को, उस टेम्परेचर को कई मिलियंस ऑफ ईयर्स इसको बनाए रखना ये भी एक मुसीबत है। तो इसलिए इसको जो है नेचुरल गैस को, जो कोयला एंड पेट्रोलियम है, इनको हम लेबोरेटरी में नहीं बना पाएंगे कभी। ये जो हमारे नेचर में है उन्हीं का हम यूज कर सकते हैं। आप आगे देखिए इसमें दिया गया है some natural resources are limited. तो जो नेचुरल रिसोर्सेज हैं वो क्या है, लिमिटेड हैं, ये कभी ना कभी क्या हो जाएंगे, ख़त्म हो जाएंगे, तो इसलिए हमको बहुत बचा के सावधानी से इनका यूज करना है। आगे देखिए you have studied in the beginning of the chapter that some natural resources are exhaustible like fossil fuels, forests and minerals. तो हमने देखा कि कुछ ऐसे नेचुरल रिसोर्सेस हैं जो कि एग्जॉस्टेबल हैं। इनमें से देखिए फॉसिल फ्यूल भी एक नेचुरल रिसोर्स है, आपका फॉरेस्ट भी एक नेचुरल रिसोर्स है, मिनरल्स भी एक नेचुरल रिसोर्स है, लेकिन इसमें फॉरेस्ट जो है एग्जॉस्टेबल इसको हम नहीं कह सकते, क्योंकि फॉरेस्ट को एक बार हम काट लिए तो फिर से इसको हम ग्रो करा सकते हैं, लेकिन जो फॉसिल फ्यूल है या मिनरल्स हैं एक बार ख़त्म हो गए तो इनको हम फिर से बना नहीं पाएंगे। आगे देखिए you know that coal and petroleum are fossil fuels. हम जानते हैं कि जो कोयला और पेट्रोलियम है फोसिल फ्यूल्स होते हैं। It required the dead organism millions of years to get converted into the fuels. तो ये जो है मिलियंस ऑफ ईयर्स इसको लगे जिसके बाद में ये इन फ्यूल्स में जो है कन्वर्ट हो पाए, तो मिलियंस ऑफ ईयर्स यानी 10-20 लाख साल लगे इसको कन्वर्ट होने में। आगे देखिए ऑन द अदर हैंड, दूसरी तरफ the known reserves of these will last only a few hundred years. तो इनके जो रिजर्व हैं जो हमें प्राप्त हुए हैं, जो हम जानते हैं, ये सिर्फ कुछ साल, कुछ सौ साल ही चल पाएंगे, कुछ सौ साल यानी पाँच छः सौ साल या जो भी है, इतने साल ही चल पाएंगे, उसके बाद ही ख़त्म हो जाएंगे, तो फिर हम इनको कहाँ से पाएंगे। आगे देखिए moreover burning of these fuels is a major cause of air pollution. और इनको जलाने से बहुत ज़्यादा एयर पॉल्यूशन का एक बहुत बड़ा कारण है कि इन फ्यूल्स को हम जला रहे हैं। Their use is also link to global warming. और इनका यूज जो है ग्लोबल वार्मिंग से भी लिंक है, क्योंकि इनको ज़्यादा हम जलाएंगे तो यहाँ पे हीट ज़्यादा जनरेट होगी, और हीट ज़्यादा ज़्यादा जनरेट होती है और साथ साथ में जो पॉल्यूशन होता है वो ग्लोबल वार्मिंग जो है इफ़ेक्ट जनरेट करता है। ग्लोबल वार्मिंग इफ़ेक्ट होता है जिसके कारण जो ही अर्थ का टेम्परेचर है वो लगातार बढ़ रहा है, पृथ्वी का जो तापमान है लगातार बढ़ रहा है।
आगे इसमें रीड करते हैं, it is therefore necessary that we use these fuels only when absolutely necessary. तो इसलिए बहुत आवश्यक है कि जब हमको बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी हो तभी इन फ्यूल्स का हम यूज करें, नहीं तो इन फ्यूल्स के यूज हम कम से कम करें। This will result in better environment, तो ये एक हमें अच्छा एनवायरनमेंट देखा। Smaller risk of global warming, ये ग्लोबल वार्मिंग का एक कम जो है रिस्क नहीं रह जाएगा हमारे पास में। And their availability for a longer period of time, और इनका जो लॉन्गर पीरियड ऑफ टाइम इनकी अवेलेबिलिटी बनी रहेगी, इनकी उपलब्धता बनी रहेगी, ये ज़्यादा समय तक हमारे पास उपलब्ध होगी अगर इनको हम बहुत सावधानी से बहुत थोड़ा थोड़ा करके यूज करते हैं। आगे देखिए, इन इंडिया, भारत में petroleum conservation research association, petroleum conservation research association P C R A, P C R A इसका पूरा नाम क्या हो जाएगा, petroleum conservation research association advises people how to save petrol diesel while driving, their tips are. तो यहाँ पे P C R petroleum conservation research association ने भारत में आपको बताया है कि जब आप कभी ड्राइविंग कर रहे हों तो जो आप पेट्रोल या डीजल को किस तरीके से बचा सकते हैं उसके कुछ तरीके नीचे आपको बताए गए हैं। तो इन तरीकों पर हम ध्यान देते हैं और इनको हमको अपने जो है लाइफ में इसको जो है यूज करना चाहिए इन तरीकों को। आगे देखिए, drive at a constant and moderate speed as far as possible. तो कांस्टेंट मतलब निश्चित एंड मॉडरेट मतलब होता है ना तो बहुत ज़्यादा तेज़ और ना ही बहुत ज़्यादा धीमा, तो ये मॉडरेट स्पीड होता है। तो मॉडरेट स्पीड में आपको जो है ड्राइविंग करनी चाहिए। दूसरा देखिए, दूसरा पॉइंट क्या कह रहा है जो आपका यहाँ पे देखिए, ये जो संस्था है पी सी आर ए, जो पी सी आर ए है इसने पेट्रोलियम कंजर्वेशन रिसर्च एसोसिएशन ने आपको ये तरीके सुझाए हैं जिससे आप क्या कर सकते हैं, बचा सकते हैं। तो पहला आपको मॉडरेट स्पीड में कार चलाना है और इसकी जो है ये काम करना है। दूसरा आपको देखिए, switch off the engine at traffic light, at traffic lights, जो ट्रैफिक लाइट्स होते हैं जहाँ पे आपको गाड़ी खड़ी कर करके इंतजार करना पड़ता है, तो वहाँ पे अपनी गाड़ी को आप ऑफ कर दें, बुझा दें, जिससे कि पेट्रोल उस टाइम बच जाए जितनी देर आप वहाँ पे खड़े हैं। और at a place where you have to wait, और कहीं भी इस जगह पे जहाँ पे आपको इंतज़ार थोड़ा सा करना पड़े तो वहाँ पे अपनी गाड़ी को आप बुझा दीजिए जिससे आपका पेट्रोल थोड़ा सा बच सके। आगे देखिए, एंश्योर करेक्ट टायर प्रेशर, जो आपका टायर प्रेशर है यानी जो टायर है उसमें पर्याप्त मात्रा में हवा होना चाहिए, क्योंकि टायर में हवा कम रहेगा तो इससे आपको ज़्यादा फ्यूल आपका खर्च होगा, ज़्यादा जो आपका ईंधन है वो खर्च हो जाएगा। आगे देखिए, ensure regular maintenance of the vehicle, जो आपकी गाड़ी है उसका रेगुलर मेंटेनेंस करिए, क्योंकि मेंटेनेंस करने से ये जो है अच्छी रहेगी गाड़ी आपकी। तो जैसे गाड़ियों में आप देखते हैं बहुत ज़्यादा धुआँ निकलता है, पॉल्यूशन, स्मोक वगैरह, तो ये नहीं निकलेगा, और जब ये नहीं निकलेगा तो यहाँ पे पॉल्यूशन नहीं होगा। तो ये कुछ तरीके थे जिसको पी सी आर ए ने आपको सुझाए हैं, जिसका आप यूज कर सकते हैं। तो ये तो ये तो था आपके जो इस लेसन फाइव का जो टोटल एनालिसिस। और इसमें देखिए कुछ कीवर्ड्स दिए गए हैं और जो समरी दिया गया what you have learn, जो कुछ आपने सीखा है उसको देखिए, कोयला, कोल, कोल गैस, कोलतार, कोक। तो यहाँ पे आप ध्यान दीजिएगा कि ये आपके कीवर्ड्स हैं, कुछ मूल शब्द हैं जिनको आपको लिखना है। देखिए यहाँ पे कोल गैस, कोल गैस ध्यान दीजिएगा, ये जो आपका कोयला होता है इसी के प्रोडक्ट्स होते हैं कोल गैस, कोल तार एंड कोक। तो कोयले के इतने सारे प्रोडक्ट हैं, कौन कौन से होते हैं, कोल गैस, कोल तार ध्यान दीजिएगा, कोयला, जो कोयला है इसको जब हम हवा की अनुपस्थिति में गर्म करते हैं तो इससे जो गैस निकलता है वो कोल गैस होता है, और जो आपका नीचे जो पिघल कर लिक्विड फॉर्म में निकलता है वो कोलतार हो जाता है, और उसके बाद में जो सूखा पदार्थ बच्चा बचता है कोयले को गर्म करने के बाद में उसको हम कोक कहते हैं। तो ये तीन प्रोडक्ट्स जो हैं कोयले से निकल के आते हैं, कोल गैस, कोलतार एंड कोक। इसको आप ध्यान देना। आपका जो फोसिल फ्यूल होता है, आपका चाहे कोयला हो चाहे पेट्रोलियम हो, इनको हम क्या कहते हैं, फोसिल फ्यूल कहते हैं। नेचुरल गैस आपका क्या होता है, पेट्रोलियम का एक प्रोडक्ट होता है, पेट्रोलियम का एक पार्ट होता है। पेट्रोलियम आप जानते हैं, पेट्रोलियम रिफाइनरी, पेट्रोलियम रिफाइनरी एक इंडस्ट्री होती है जिसमें हम जो पेट्रोलियम होता है, क्रूड ऑयल होता है, उसको हम रिफाइन करके उसके अलग-अलग कंपोनेंट्स को अलग करते हैं और उसको यूजफुल, यूजेबल फॉर्म में उसको हम कन्वर्ट करते हैं। तो ये यहाँ पे ये आपका टोटल एनालिसिस था इस चैप्टर का, और इसको आपको जो है वीडियो देखने के बाद में आप इसको बुक स्वयं भी एक बार ज़रूर पढ़िएगा, ये आपके लिए कंपलसरी है क्योंकि उससे आपको समझ में अच्छा आएगा। और इस वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं। Thanks for watching.